हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ फ्रेंड्स आप सब अच्छे होंगे और मस्त होंगे और बरसात में अपनी गार्डनिंग का आनंद ले रहे होंगे, बहुत सारी कटिंग्स लगा रहे होंगे। फ्रेंड्स, बहुत सारे हमारे प्लांट ऐसे हैं जो बरसात में चल जाते हैं अच्छे, बरसात का पानी उनके लिए अच्छा होता है और बरसात के पानी से वो अच्छे ग्रो करते हैं। लेकिन बहुत सारे प्लांट ऐसे हैं जो बरसात के पानी को ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं और वो गलने लग जाते हैं। बहुत सारे हमारे प्लांट जो हैं जो बारिश से ख़राब हो जाते हैं, उन्हीं को लेकर मैं आई हूँ कि उनको किस तरह से आपको बरसात के पानी से बचाना है। तो ऐसे ही कुछ प्लांट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो बारिश के पानी को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। सबसे पहला जो प्लांट है वो जेट प्लांट है। जेट प्लांट जो है बारिश के पानी को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। जेट को वैसे भी पानी बिल्कुल पसंद नहीं होता है। दस दिन अगर पानी नहीं देते हैं, पंद्रह दिन नहीं देते हैं तो भी ये चलता है, लेकिन अधिक पानी दे देंगे तो ये ख़राब हो जाता है। तो मैं यही कहूँगी कि आपको अपने जेट प्लांट को इस समय पर बारिश के पानी से बचा के रखना है, ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर उसको पूरे दिन पानी ना गिरता रहे उसके ऊपर और बारिश ना आती हो। और ये है स्पाइडर प्लांट जो कि बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। स्पाइडर में दो कलर आते हैं, मेरे पास यह कलर एक ही कलर है जो येलो और ग्रीन है। तो ये रनर से बहुत अच्छे से ग्रो करता है, बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है, लेकिन पानी बहुत कम चाहिए होता है, कम केयर में चलने वाला प्लांट है, तो पानी भी इसको नहीं चाहिए होता है। इस टाइम पर अगर आप पानी में इसको छोड़ देते हैं बाहर भीगने के लिए तो ये धीरे धीरे गलना शुरू हो जाता है। वैसे तो ये रनर से बहुत जल्दी ग्रो कर जाता है, लेकिन फिर भी एक प्लांट को इतना बुशी बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और अगर आप इस टाइम पर बरसात के पानी से इसको बचा के रखते हैं तो आपका जो प्लांट है परमानेंट आपके साथ बना रहेगा। ये रियो का प्लांट है जो कि बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है, कलर बहुत खूबसूरत होते हैं इसके। ये देखिए इसके दो कलर होते हैं, पीछे की साइड में दूसरा कलर है और आगे की साइड में दूसरा कलर है। तो इसके पत्तियों का कलर बहुत ही खूबसूरत होता है। अगर आप इसको पत्तियों का कलर ऐसा ही बनाए रखना चाहते हैं तो इसको बारिश में बिल्कुल ना रखें, बारिश में इसका कलर भी चेंज हो जाता है और धीरे धीरे ये बारिश से गलना शुरू हो जाता है। इसकी जड़ें जो है बरसात के पानी को सहन नहीं कर पाती हैं और धीरे धीरे गल जाती हैं। तो इसलिए मैं यही कहूँगी कि इस टाइम पर आप इसको ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पूरे दिन बारिश ना गिरे और बारिश का पानी इसके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ये कैक्टस है, कैक्टस वैसे भी बिना पानी के बहुत चलते हैं लंबे टाइम तक, तो अगर पानी में हम रख देते हैं कैक्टस को तो ये गलना शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए मैं ये कहूँगी कि आपको इन कैक्टस को जो छोटे छोटे पॉट्स में लगे हैं बिल्कुल भी पानी में नहीं रखना है। अगर आप इनको बचाना चाहते हैं तो इनको बिना पानी के ही रखें, पानी बारिश के पानी में बिल्कुल भी ना रखें। ये जेबरा प्लांट है जो कि बहुत ही खूबसूरत होता है, इसकी पत्तियों का कलर जो है बहुत खूबसूरत होता है और सदाबहार प्लांट होता है। तो इसको भी पानी कम पसंद होता है, अगर कम पानी देते हैं तो चल जाता है, लेकिन ज़्यादा पानी देने से ये ख़राब हो जाएगा। अगर आपने ज़मीन में बाहर लगा के रखा है तो ऐसी जगह पर लगाइए जहाँ पर थोड़ी देर के लिए जैसे बारिश आती है और आके चली जाती है, रुकती नहीं है, तो ये चल जाएगा। लेकिन जहाँ पर लगातार बारिश आती है और इसकी जो जड़ें हैं वो गलना शुरू हो जाएंगी, तो मैं यही कहूँगी कि इसको अपना ऐसी जगह पर लगाइए जहाँ पर बारिश ना गिरती हो, लगातार बारिश ना आती हो। ये सॉन्ग ऑफ इंडिया का प्लांट है, इसकी पत्तियाँ बहुत ही खूबसूरत होती हैं। बहुत कम केयर में और बहुत कम पानी में चलने वाला प्लांट होता है, तो इसको भी बहुत ज़्यादा बारिश का पानी पसंद नहीं होता है। अगर आप बारिश के पानी में इसको रख देते हैं तो धीरे धीरे ये ख़राब होना शुरू हो जाता है, इसकी जड़ें गल जाती हैं। वैसे इसको आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल पानी को पसंद नहीं करता है, बहुत ज़्यादा पानी को। ये एलोवेरा का प्लांट है, वैसे एलोवेरा को पानी में भी आप लगा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा हम इम्पोर्टेंट हमारी लाइफ के लिए ये प्लांट होता है। लेकिन अगर पॉट में लगा हुआ है और गमले में थोड़ा सा ज़्यादा मॉइस्चर बन जाता है तो ये पौधा जो है वो गलना शुरू हो जाता है, क्योंकि इसको पानी बहुत कम चाहिए होता है। ये succulent वैरायटी का प्लांट है और अगर आप पानी में बाहर रख देते हैं भीगने के लिए तो ये धीरे धीरे ख़राब होना शुरू हो जाता है, गलना शुरू हो जाता है। और ये भी हावर्थिया की एक वैरायटी है जो कि succulent वैरायटी का एक प्लांट होता है। इसको भी बहुत कम पानी चाहिए होता है, ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट होता है। और उसके बाद है ये वेंडिंग जो जो कि बहुत ही खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट होता है, एक वाइन टाइप का होता है ये, और हैंगिंग में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो इसको भी बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है। अगर आप इसको बाहर भीगने के लिए छोड़ देते हैं तो इसका, इसको भी थोड़ा पस, पानी कम पसंद होता है, तो ये भी धीरे धीरे गलना शुरू कर देता है। तो इसको भी आप अच्छे से संभाल के रखिए। ये जो है पर्पल हार्ट है जो कि बहुत ही खूबसूरत होता है और बहुत कम पानी में चलता है, succulent वैरायटी का होता है। एक फूल भी आता है इसमें, इसको भी पानी कम पसंद होता है। अगर इसको आप बाहर रख देते हैं तो इसका कलर देखिए इस तरह का ग्रीन हो जाता है और जो कि बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है कलर। तो इसको भी कलर को बनाए रखने के लिए, और ये धीरे धीरे पानी में ख़राब भी होना शुरू कर देता है, तो इसको भी इंडोर करके रखिए। ये सिंगोनियम है जो कि बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और बहुत कम केयर में चलने वाला प्लांट है, बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है और कम केयर में चलने वाले प्लांट हैं और जिनको धूप भी नहीं चाहिए होती है, पानी भी नहीं चाहिए होता है ज़्यादा। तो अगर आप बरसात के पानी में रखते हैं तो ये गलना शुरू हो जाते हैं। ये एग्लोनिमा के प्लांट हैं। एग्लोनिमा की सारी ही वैरायटी बहुत खूबसूरत होती हैं, पत्तियां बहुत ही खूबसूरत होती हैं। तो इनको भी अगर आप बचा के रखना चाहते हैं तो बरसात के पानी से इनको सेव कर लीजिए। अगर बरसात में इसको रख देते हैं तो ये बहुत ज़्यादा महंगे प्लांट आते हैं, तो इनको आप बचा नहीं पाएंगे, बरसात में ये गलना शुरू हो जाते हैं। ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है बेबी टीयर्स, जो कि बहुत कम केयर में चलने वाला प्लांट है और बहुत कम पानी चाहिए होता है। हैंगिंग बास्केट का बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, इसको भी पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है। अगर आप बरसात में इसको बाहर छोड़ देते हैं पानी में भीगने के लिए तो ये धीरे धीरे गलना शुरू कर देगा और अपनी सारी पत्तियां गिरा देगा, तो उसके बाद इसकी जड़ें भी गलना शुरू हो जाएंगी। तो इसलिए मैं यही कहूँगी कि आपको इसको पानी से बचा के रखना है। और ये क्रोटन की एक वैरायटी है जो कि बहुत ही खूबसूरत होते हैं क्रोटन के सारे ही प्लांट। और अगर आप इसको पानी में रखते हैं तो ये भी धीरे धीरे अपनी पत्तियां गिरा के और ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। तो यही मैं कहूँगी कि अगर आपको अपने महंगे plants को बचा के रखना है तो पानी से बचा के रखना है तो बरसात में बाहर ना रखें।
ये बिगोनिया की एक वैरायटी है जो इसकी पत्तियाँ बहुत ही खूबसूरत होती हैं। बिगोनिया की बहुत और भी कलर होते हैं इसमें बहुत सारे, लेकिन मेरे पास एक ही है ये। तो इसको भी अगर आप पानी से बचा के रखेंगे तो ये हमेशा आपके साथ बना रहेगा और ऐसे ही ये फ्लावरिंग भी करेगा और इसकी पत्तियाँ जो हैं बहुत खूबसूरत बनी रहेंगी। तो अगर पानी से बचा के रखते हैं तो बहुत अच्छा चलेगा ये प्लांट। तो इसलिए इसको पानी से सेव कर लीजिए, ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर बारिश ज़्यादा ना गिरती हो और बारिश का पानी वहाँ पर नहीं आता है तो ये सेफ़ रहेगा। और इसके कलर भी जो है वो बने रहेंगे अच्छे से और कलर खूबसूरत होते हैं इसके बहुत। तो इसको भी आपको बचा के रखना है। ये डबल बैकबोन है जो कि बहुत कम पानी में चलता है, बहुत कम केयर में चलता है। इसको भी आपको इस समय बारिश से बचा के रखना होता है क्योंकि बारिश सभी प्लांट के लिए अच्छी नहीं होती है। कुछ प्लांट जो है हमारे सर्वाइव करते हैं बारिश में और कुछ नहीं करते हैं। मनी प्लांट भी एक ऐसा प्लांट है, अगर पानी में आप लगाते हैं तो ये अच्छा चलता है, लेकिन मिट्टी में अगर आप लगाते हैं और पानी में रख देते हैं बाहर भीगने के लिए बारिश में तो उतना अच्छा नहीं चलता है। तो इसको भी आपको बिल्कुल बारिश में भीगने के लिए नहीं रखना है इस टाइम पे। और अगर आपने मिट्टी में लगाया है तो इसको बहुत ज़्यादा पानी में मिट्टी बाहर ना रखें बारिश में जैसे, तो ये अच्छा चलेगा, नहीं तो ये भी धीरे धीरे ख़राब होना शुरू हो जाएगा। देखिए इस तरह से इसकी पत्तियाँ जो है अपना जो कलर है वो भी चेंज कर लेती हैं और ये जो है धीरे धीरे गलना शुरू कर देता है। तो इसलिए इसको भी आपको इस समय पे बाहर नहीं रखना है। जब बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, लगातार होने वाली बारिश में इनको बचा के रखना है। बहुत सारे प्लांट जो हैं वो गलना शुरू कर देते हैं लगातार बारिश में। तो जो ये नया दूसरा प्लांट है ये भी ड्रेसिना की एक वैरायटी है। ड्रेसिना के सभी प्लांट जो है काफ़ी खूबसूरत होते हैं और हार्डी प्लांट होते हैं ड्रेसिना के, तो इनको पानी बहुत कम चाहिए होता है। तो ये भी एक सुंदर सा प्लांट है, इसको भी बहुत कम पानी चाहिए होता है। तो इसलिए इसको भी इस समय पे ऐसी जगह पे रखिए जहाँ पर पानी नहीं आता है, बारिश नहीं आती है। और ये एल्युमिनियम प्लांट है जो इसकी पत्तियाँ हैं, इसमें पत्तियों में डिज़ाइन बना हुआ है, वो एल्युमिनियम की तरह होता है, इसलिए इसे एल्युमिनियम प्लांट बोला जाता है। इसको भी पानी बहुत कम चाहिए होता है, पानी ज़्यादा देने से ये गल जाता है। तो इस समय इसको आपको सेव करना है, बारिश से बचा के रखना है। जहाँ ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर कि बारिश ना आती हो। कटिंग से इजीली ग्रो होने वाला प्लांट है और कम केयर में चलने वाला प्लांट है, बिल्कुल भी पानी पसंद नहीं करता है। तो इसको भी आप पानी से बचा के ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर पानी बिल्कुल ना आता हो या बारिश ना गिरती हो इसके पॉट में, तो अच्छा चलेगा ये। उसके बाद ये है ड्रेसिना की एक वैरायटी जो कि ड्रेसिना कॉफ़ी है। ये भी बहुत कम केयर में चलने वाला प्लांट है, लेकिन बरसात का पानी इसको भी ख़राब कर देता है, इसकी जड़ों को गला देता है। अगर ऐसी जगह पर लगाइए जहाँ पर बारिश ना गिरती हो, अगर ज़मीन में लगाया है तो ऐसी जगह पर लगाइए जहाँ पानी ना रुकता हो, जिससे कि ये इसकी जड़ें जो ख़राब ना हो। ये जाइफिन बीचिया का प्लांट है जो कि अपने पत्तियों के लिए खूबसूरत पत्तियों की खूबसूरती के लिए जाना जाता है। ये भी बहुत कम पानी में चलने वाला है और बरसात का पानी बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। तो आपको इसको बचा के रखना है बरसात के पानी से। ड्रेसिना की एक वैरायटी है जो इसकी पत्तियाँ बहुत ही खूबसूरत होती हैं। तो इसको भी आपको बारिश के पानी से बचा के रखना है। अगर बरसात में अगर बाहर रख देते हैं तो ये बहुत सारे प्लांट ऐसे हैं जो कि ख़राब हो जाते हैं। तो आपको इनको केयर करके रखना है संभाल के तो जिससे कि अगले साल आपको फिर से वही प्लांट नर्सरी से ख़रीदने ना पड़े या कटिंग लगा के उनका इंतज़ार ना करना पड़े कि हमारे प्लांट कब बड़े होंगे। प्लांट को कटिंग से लगाते हैं तो काफ़ी दिन लग जाते हैं उनको बड़ा होने में तो इसलिए आपको इन सभी प्लांट को बचा के रखना है, सेव करके रखना है। और ये जो प्लांट देख रहे हैं आप, ये भी हावर्थिया की एक वैरायटी है जो कि बहुत खूबसूरत होता है, हावर्थिया है ये, और इसके पत्ते भी जो हैं बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। और इसको भी आपको बहुत ज़्यादा पानी में नहीं रखना है, बारिश में नहीं रखना है, ये भी जो है ख़राब होना शुरू हो जाता है। और इसकी पत्तियाँ धीरे धीरे अपनी जो जड़ें हैं इसकी गल जाती हैं और धीरे धीरे पत्तियाँ भी ख़राब हो जाती हैं। तो इससे पानी से इसको सेव करना है इस टाइम पे। और जो आगे देख रहे हैं आप, क्रोटन की वैरायटी है, क्रोटन अपनी पत्तियों के लिए फ़ेमस होता है और इसको भी बहुत ज़्यादा पानी पसंद नहीं होता है। अगर आपने पॉट में लगाया है तो बिल्कुल भी पानी रुकना नहीं चाहिए आपके पॉट में, नहीं तो ये भी ख़राब हो जाएगा। इसलिए अगर आप बारिश में रखते हैं तो पॉट में पानी रुकेगा। लगातार जो बरसात की बारिश होती है उसमें तो आ, हमारे पौधे सर्वाइव नहीं कर पाएंगे और हमेशा मॉइस्चर रहने से जो है प्लांट गलना शुरू हो जाते हैं। तो इसको भी आप संभाल के रखिए। और ये जो है बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है, सफलेरा का प्लांट, छतरी प्लांट भी इसको बोलते हैं। ना तो इसको धूप सहन होती है, ना ही इसको पानी सहन होता है। तो ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर कि इसको बारिश का पानी ना आता हो इसके ऊपर, तो ये बच जाएगा। अगर बारिश के पानी में छोड़ देते हैं तो ये ख़राब होना शुरू हो जाता है धीरे धीरे। मिट्टी में मॉइस्चर लगातार इनको नहीं चाहिए होता है। मॉइस्चर तो चाहिए लेकिन पानी नहीं चाहिए होता है। तो बरसात में तो पानी ही मिलता है पौधों को, तो इसलिए आपको इन सब प्लांट को बचा के रखना है जिससे कि अगले साल फिर आपके Garden में बने रहें और ख़राब ना हो, जिससे कि बार बार ना ख़रीदना पड़े। और ये जो प्लांट है ये हावर्सिया का प्लांट की ही एक वैरायटी है जो कि बहुत ही खूबसूरत होता है, एलोवेरा की तरह लगता है ये। शायद एलोवेरा की वैरायटी भी हो सकती है। ये भी बहुत कम केयर में चलता है और बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है। तो इसको भी आप अपने Garden में ऐड करिए और बचा के रखिए पानी से। ये स्नेक प्लांट है, स्नेक की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, कोई भी वैरायटी है बहुत पानी में नहीं चलती है। आ, पानी में बरसात में रखने से बाहर इसके कलर भी चेंज हो जाते हैं। इसका यही कलर काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो अगर पूरे दिन आप अगर बरसात में भीगता रहेगा दो तीन महीने तो ये भी ख़राब होना शुरू हो जाएगा और इसके कलर भी चेंज हो जाते हैं। तो अगर आप बचा के रखना चाहते हैं तो इसको i-ndoor कर दीजिए या ऐसी जगह रखिए जहाँ बारिश ना गिरती हो। फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।